नमस्कार, शुप्रभात मेरे प्यारे बच्चो, गुड मॉनिंग, कैसे हो आप सभी, आप सभी अच्छे हो ना, तो आज हम न्यू व्यंजन की पहचान करने वाले हैं, तो आज हम किस व्यंजन की पहचान करेंगे, चलो देखते हैं, वाओ, तो यहाँ पे आपको चित्र भी देख रहे हैं, और यह देखो सर्कल में कौन सा व्यंजन लिखा हुआ, यह तो है व्यंजन बा, बा होता है ना, तो बा से क्या क्या बनता है, देखो बा से बतक, बा से बटन, बा से बग्गी, यह बग्गी जानते हैं, अब भी देखो साधियों का टाइम चल रहा है ना, तो ये तो है बासे बगगी और जब अपने हाँ पे जुलूस निकलता है तब भी भगवान जी बैठे रहते है ना इसमें बगगी पे तो ये तो है बासे बगगी और ये तो है बासे बर्फ क्या है ये बासे बर्फ और ये है बासे बस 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 से तो हम लोग घूमने चाते है न, हाँ, और ये है बासे बच्चा, बासे बच्चा होता है, बच्चा मेंज, अभी तो आप लोग छोटे हो ना, तो अभी तो आप लोग क्या हो, बच्चा हो, क्या हो, बासे बच्चा, तो अभी एक एक करके सारी इमेजेस को देखते हैं, तो ये देखो, ये क्या ही, ये त मेरे साथ में बोलो बासे बगीचा बासे बगीचा एंड आप भी अपने घर में चेक करना आपके घर में बगीचा है क्या और ये तो है बासे बस बासे बस बस मेंज जब आप लोग कहीं गूमने जाते हो तो किस से जाते हो बस से जाते हो और जब स्कूल आते हैं तो स्कूल किस से आते हैं? स्कूल भी बस से आते हैं तो ये तो है बासे बस और ये तो है बासे बेल हमारे यहाँ घर पे काउ और बेल आते हैं न तो ओक्स मीन्स बेल होती है तो ये वही बाला बेल है ओक्स मीन्स बासे बेल क्या है ये बासे बैल और ये तो है बासे बकरी बासे बकरी बकरी को तो सब भी लोग जानते हैं इसको जी फॉर क्या बोलते हैं जी फॉर गोट भी बोलते हैं तो ये तो है बासे बकरी और ये तो है बासे बंदर बासे बंदर इसको इंग्लिस में तो मंकी कहते हैं और हिंदी में तो बासे बंदर कहते हैं और ये तो है बासे बिल्ली कौन है ये बासे बिल्ली इसको क्या कहते हैं इसको तो सी फॉर कैट कहते हैं ना हाँ इसको तो सी फॉर कैट कहते हैं यह बासे बिल्ली और यह तो है बासे बच्चा बासे बच्चा और यह है बासे बोर्ड मैम आपको बोर्ड पर पढ़ाती है ना बोर्ड पर लिखती जाती है फिर आप लोग उसको रिवाइस करते हो बासे बोर्ड भी होता है तो बोलो मेरे साथ में बासे बोर्ड बासे और क भी होता है और बासे बल्ब भी होता है तो कितनी सारी चीजें होती है न बासे तो तो इसी तरह से आपको भी लर्ण करना है ठीक है बाई have a good day